Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
नमस्कार, मैं सुशील पाल। कोरोना वायरस के कारण जब लॉकडाउन हुआ तो गरीबों के सामने सबसे पहली चुनौती पेट भरने की थी और इस चुनौती का कई लोगों ने डटकर सामना किया और अभी भी कर रहे हैं। mttv इंडिया ऐसी ही चुनौतियों को मात देने वालों के पास पहुंचा है, जिनकी मदद से हजारों लोगों को रोज खाना मिल पा रहा है। यह है अजमेर के भजनगंज में स्थित राधा स्वामी सत्संग सेंटर, जहां यह कम्युनिटी किचन प्रतिदिन सात हजार लोगों का खाना बना रही है। यहाँ के विशालकाय बर्तनों में सब्जी, चावल, दाल, पोहा, खिचड़ी बनाई जा रही है। यहाँ खास बात ये देखने को मिली कि इस काम में मदद करने वालों की भी कोई कमी नहीं है। ये 45 सेवादार पिछले एक महीने से अपने परिवार से दूर यहाँ मौजूद हैं, सिर्फ हजारों गरीब लोगों तक खाना पहुँचाने के लिए। यहाँ अपनी सेवाएं देने वाले लोगों में शहर के बड़े व्यापारियों से लेकर रेलवे, शिक्षा और दूसरे विभागों के बड़े-बड़े अधिकारी तक शामिल हैं। और इस कम्युनिटी किचन से अजमेर प्रशासन से लेकर विधायकों की टीमों तक भोजन के पैकेट वितरित करने के लिए लेती हैं। अजमेर का ये राधा स्वामी सत्संग सेंटर हर रोज सात हजार लोगों को खाना खिला रहा है। वहीं हमारी टीम ने जब यहाँ की व्यवस्थाएं देखी तो नजर आया कि सत्संग घर में सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा जा रहा है, मास्क और दस्ताने पहनकर ही भोजन बनाने का काम किया जा रहा है। और इसके साथ ही ये भी तय है कि जब तक लॉकडाउन जारी रहेगा, इस सेंटर की तरफ से रोजाना हजारों लोगों के लिए निःशुल्क भोजन की व्यवस्था होती रहेगी। खास बात यह है कि यहाँ चल रही इस सेवा में किसी भी तरीके का कोई सरकारी मदद नहीं ली गई है। सभी सेवादार अपने घर नहीं गए हैं, ये सभी सेवादार यहीं सत्संग सेंटर में रहते हैं। और बड़ी बात यह है कि सेंटर के मुख्य धार द्वार पर ही हर एक की स्क्रीनिंग की जाती है, उसकी जानकारी एक रजिस्टर में बाकायदा दर्ज की जाती है और उसके बाद ही तमाम स्वास्थ्य नियम को बताकर अंदर भेजा जाता है ताकि सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा जा सके। खैर, लॉकडाउन कब तक और चलेगा ये फिलहाल कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतना तय है कि ये सेवादार इस चुनौती से निकलने तक अपनी सेवाएं ऐसे ही निःशुल्क देते रहेंगे और हजारों लोगों तक खाना पहुंचाते रहेंगे। mttv इंडिया ऐसे सेवादारों को सलाम करता है।